iPhone 13 pro launch हुआ था 2021 के सितंबर में और iPhone 15 pro अभी अभी जस्ट लॉन्च हुआ है सितंबर 2023 में। तो चलो देखते हैं दो सालों में एप्पल ने क्या नया दिया है और अगर आप iPhone 13 pro पहले से यूज कर रहे हो तो क्या iPhone 15 pro में अपग्रेड करना चाहिए या फिर नहीं। Let's find out in this video. तो बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले बात करते हैं इनके प्राइस डिफरेंस की। iPhone 13 pro launch हुआ था एक लाख बीस हजार रुपए में और वहीं iPhone 15 pro launch हुआ है एक लाख पैंतीस हजार रुपए में। तो यहाँ पे पंद्रह हजार रुपए का डिफरेंस आ चुका है इन दोनों के प्राइसेस में, जिसमें दोनों का ही स्टोरेज वन ट्वेंटी एट जीबी है। ये आता है सिक्स जीबी रैम के साथ और ये आता है एट जीबी रैम के साथ। चलो बात करते हैं इनके Design & Build की। यहाँ पे अगर आप ओवरऑल डिजाइन लैंग्वेज देखोगे तो वो आपको एग्जैक्टली सेम मिलेगी। तीन लेंसेज, एक लाइडार स्कैनर, पीछे की तरफ में मैट टेक्सचर वाला ग्लास। हाँ, बाकी इनके फ्रेम्स में डेफिनेटली आपको फर्क मिलता है। पहले आती थी स्टेनलेस स्टील एडजेस, अब आती है टाइटेनियम एडजेस, जो कि पर्सनली मुझे थोड़ी सी ज्यादा पसंद है। लेकिन अगर प्रीमियमनेस की बात करूं तो स्टेनलेस स्टील थोड़ा सा ज्यादा प्रीमियम फील होता है। हालांकि अगर आप इन दोनों ही फोन्स को बिना कवर के यूज करते हो तो 15 pro ज्यादा बेटर लगेगा, क्योंकि यहाँ पे fingerprints as compare to stainless steel काफी कम लगते हैं और स्टेनलेस स्टील तो भाई छूते ही एकदम खराब सा हो जाता है। इन दोनों फोन्स के डायमेंशन आपको लगभग लगभग सेम ही मिलते हैं, लेकिन दोनों का in hand feel totally different है। 13 pro की जो फ्लैट एजेस हैं, इसके जो कॉर्नर्स हैं, यहाँ पे आपको शार्प कॉर्नर्स मिलते हैं, लेकिन 15 pro में इन शार्प एजेस को हल्का सा कर्व कर दिया गया है, जो कि ऐसे देखने में तो आपको शायद नहीं समझ में आए, लेकिन अगर आप इसको इन हैंड फील एक्सपीरियंस करोगे, ये दोनों एकदम डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस फील होते हैं। डेफिनेटली 15 pro ज्यादा कंफर्टेबल फील होता है। इन दोनों के वेट में भी काफी बड़ा डिफरेंस आपको मिलता है। 13 pro आता है 204 ग्राम और ये आता है 187 ग्राम। और ये डिफरेंस आपको काफी छोटा लग रहा होगा, लेकिन जैसे ही फोन्स को हाथ में उठाओगे काफी बड़ा डिफरेंस है ये। इसके अलावा ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी आपको सेम ही मिल रही है, same ceramic shield, same glass back. Titanium के कारण इसका फ्रेम थोड़ा सा ज्यादा ड्यूरेबल है और अगर आप ऐसे बंदे हो जो कि फोन काफी ज्यादा गिराता रहता है तो भाई डेफिनेटली 15 pro थोड़ा सा जल्दी टूटने वाला फोन हो जाता है। अगर आप एक बार भी वेस्ट हाइट से इसको गिरा देते हो तो इसका बैक पैनल टूट सकता है। ये चीज मैं पहले काफी सारे वीडियोस में एक्सप्लेन कर चुका हूं। इसके जो कंपोनेंट्स हैं ये बैक ग्लास में नहीं चिपके हुए हैं, जिसकी वजह से हल्का सा पोलापन आपको मिलता है। लेकिन वही अगर बात करें 13 pro के ग्लास की तो काफी अच्छी तरीके से लगा हुआ है ये भी। लेकिन भाई अगर ये गिरता है तो इसका जो रिप्लेसमेंट कॉस्ट है ये बहुत ज्यादा होने वाला है एज कंपेयर टू 15 pro। तो भाई ओवरऑल दोनों ही काफी महंगे फोन्स हैं और दोनों का मेंटेनेंस काफी महंगा है। इसके अलावा दोनों ही I P sixty eight water resistant मिल जाते हैं, जिसको आप पानी के अंदर 6 मीटर तक डाल सकते हो फॉर 30 मिनट्स। तो चलो इनके बैक की बात बहुत हो गई, अब बात करते हैं इनके फ्रंट डिस्प्लेस की, जहां पे आपको बहुत सारे डिफरेंसेस मिलते हैं। सबसे पहली चीज आप नोटिस करोगे इनकी बेजल्स। भाई देखो कितनी बड़ी बेजल्स लग रही हैं ये एज कंपेयर टू 15 pro। लगभग लगभग दो गुना ज्यादा बेजल्स मिलती हैं आपको 13 pro में। साथ ही ये बड़ी सी नॉच मिल जाती है जिसको अब रिप्लेस कर दिया गया है डायनामिक आइलैंड से। तो डेफिनेटली दो सालों में इनके डिस्प्लेस में तो बहुत बड़ा डिफरेंस आ चुका है। iPhone 13 pro में आपको 6.1 इंच का सुपर रेटिना XDR display मिल जाता है, जो कि 120 हर्ट्ज वाला रिफ्रेश रेट वाला Display है। और इसके पीक ब्राइटनेस की बात करूं तो ये 1200 निट्स तक जाती है।
वहीं अगर 15 pro की बात करूं तो यहाँ पे आपको LTPO super retina XDR display मिलता है 6.1 इंचेस का, यानी कि ये अपनी रिफ्रेश रेट को कम ज्यादा कर सकता है। ऑल्सो यहाँ पे ऑलवेज ऑन Display का भी सपोर्ट मिल जाता है जो कि 13 pro में मिसिंग है। वहीं इसकी ब्राइटनेस की बात करूं तो ये 2000 निट्स की पीक ब्राइटनेस प्रोवाइड करता है, जो कि बहुत बहुत ही कमाल का ब्राइटर Display हो जाता है। इसमें आपको 1170 बाई 2532 के पिक्सल्स मिल जाते हैं, वहीं 15 pro में 1179 बाई 2556 के पिक्सल्स मिलते हैं। तो यहाँ पे आपको पिक्सल्स हल्के से ज्यादा मिल रहे हैं बिकॉज यहाँ पे आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो थोड़ा सा ज्यादा मिलता है। बहुत कम bezels, dynamic island, 120 hertz refresh rate और साथ ही 2000 निट्स की पीक ब्राइटनेस। तो डेफिनेटली यहाँ मैं बोलूंगा बहुत सारा डिफरेंस मिल रहा है आपको 13 pro के कंपैरिजन में। अब कंपेयर करते हैं इनका Chipset. यहाँ पे मिलता है आपको A15 bionic चिप, यहाँ पे मिलती है A17 Pro चिप, और ये पहली बार है कि एप्पल ने किसी Chipset के साथ प्रो शब्द का यूज किया है। तो चलो अब टेस्ट करके देख लेते हैं कि भाई कितनी ज्यादा इंप्रूव्ड है ये A17 Pro as compare to A15 Bionic। सबसे पहले हमने करा इन दोनों का Geekbench test. iPhone 15 Pro ने करीब साढ़े चार मिनट और iPhone 13 Pro ने करीब पांच मिनट के आसपास टाइम लिया, यानी कि तीस सेकंड के आसपास ज्यादा टाइम लिया। और अगर इनके स्कोर्स की बात करूं तो सिंगल कोर में करीब 600 पॉइंट्स का और मल्टी कोर में करीब 1500 पॉइंट्स का डिफरेंस था। इसके बाद हमने किया इनका जीपीयू टेस्ट और जीपीयू टेस्ट में हमें मिला 7000 पॉइंट्स का डिफरेंस, यानी कि 15 pro का स्कोर था 27,000 और इसका करीब 20,000 के आसपास। भाई डेफिनेटली स्कोर्स के मामले में तो जीत जाता है iPhone 15 pro। लेकिन अब करते हैं इनका वीडियो एडिटिंग टेस्ट और देखते हैं कौन पहले रेंडरिंग कंप्लीट करता है। हमने दोनों ही फोन्स के आई मूवी में एग्जैक्टली सेम वीडियो क्लिप को डाला और एक साथ रेंडर किया और भाई iPhone 15 Pro ने आधे टाइम पे कंप्लीट कर लिया as compare to iPhone 13 Pro। तो डेफिनेटली भाई यहाँ पे जो परफॉर्मेंस हमको देखने को मिली वो लगभग लगभग 2x फास्टर थी as compare to iPhone 13 Pro। चलो बात करते हैं इनकी गेमिंग की। भाई डेफिनेटली A17 Pro काफी बेहतरीन है, वहां पे आपको लोडिंग वगैरह थोड़ी सी फास्ट मिल सकती है, लेकिन यहाँ पे मैं बोलूंगा 13 Pro कहीं से भी कम नहीं है। भाई 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है तो यहाँ पे आपको 90 FPS की गेमिंग का ऑप्शन मिल जाता है और वो जो गेमिंग एक्सपीरियंस है एकदम बटरी स्मूथ है। और डेफिनेटली ये फोन ऐसा है कि मैं अभी भी रिकमेंड करूंगा आपको गेमिंग के लिए कोई फोन चाहिए और अगर आपको ये फोन मिल रहा है डेफिनेटली मेरा रिकमेंडेशन होगा कि आप ले सकते हो ये। बात करूंगा iPhone 15 Pro की तो भाई वहां पे डेफिनेटली A17 Pro मिल रही है, तो जो ओवरऑल गेम प्ले एक्सपीरियंस होगा वो तो डेफिनेटली इससे थोड़ा सा इंप्रूव्ड होगा, हल्का फुल्का आपको फास्टर लोडिंग मिल सकती है, लेकिन मेनली जो A17 Pro में आपको एडवांटेज मिल रहा है वो है रे ट्रेसिंग का, यानी कि आप उसमें रेसिडेंट इवल जैसे पीएस गेम्स खेल सकते हो रियल टाइम में और वो सेम गेम प्ले है जो कि आप एक प्ले स्टेशन में खेलते हो। तो मेरे हिसाब से बहुत कमाल का अपग्रेड हो जाता है। लेकिन अगर आपको गेमिंग करनी है और गेमिंग के लिए आपको अगर बीजीएमआई वगैरह ही खेलना है तो मेरे हिसाब से ये अभी भी बहुत कमाल का फोन हो जाता है। लेकिन क्योंकि इस वीडियो में हम देख रहे हैं कि 13 Pro से 15 Pro में क्या एक्स्ट्रा है, तो भाई देखो गेम प्ले तो इसका भी ऑलरेडी बहुत ज्यादा कमाल का है और 15 Pro का गेम प्ले भी भाई ऐसा ही है, मतलब कि इससे थोड़ा सा ज्यादा एक्स्ट्रा मान सकते हो आप। अब भाई जो चीज ऑलरेडी बेस्ट है उसको आप कितना बेस्ट कर सकते हो, तो 15 Pro का गेम प्ले तो बहुत अच्छा है, बाकी वहां पे जो रे ट्रेसिंग मिल रही है वो भाई सोने पे सुहागा हो जाती है। तो मेरे हिसाब से ये काफी अच्छा अपग्रेड हो जाता है अगर आप गेमर हो तो। चलो अब करते हैं इनका साउंड टेस्ट। ये है iPhone 13 Pro का साउंड।
ये है iPhone 15 pro का साउंड। और भाई यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ iPhone 15 pro का साउंड थोड़ा सा कम है as compare to iPhone 13 pro। ये बात मुझे थोड़ी सी अजीब लगी, लेकिन हाँ भाई ऐसा ही है, iPhone 15 pro का हल्का सा कम है sound as compare to 13 pro। हो सकता है उस वजह से इसको थोड़ा सा बेसियर करने की वजह से ही इसका साउंड हल्का सा कम कर दिया गया वॉल्यूम। बाकी ये मैं बोलूंगा मेजर फर्क नहीं है, माइनर सा फर्क है। और हाँ भाई 13 pro का साउंड मुझे ज्यादा लाउडर फील हुआ। अब बात करें इनकी बैटरीज की, तो iPhone 13 pro में मिलती है 3095 mAh और 15 pro में मिलती है 3274 mAh। तो यहाँ पे आपको स्लाइटली बड़ी बैटरी मिल रही है iPhone 15 pro में, लेकिन ओवरऑल अगर मैं इनके बैकअप डिफरेंसेस की बात करूं तो यहाँ पे आपको लगभग ना के बराबर डिफरेंसेस मिलेंगे। हाँ, अगर आपने पहले 13 pro यूज किया उसके बाद अगर 15 pro में जाते हो तब हो सकता है कि आपको लगे कि हाँ एक घंटा ज्यादा बैटरी बैकअप मिल रहा है, लेकिन वो इसलिए होगा क्योंकि 13 pro का ऑलरेडी जो बैटरी परसेंटेज है वो गिर चुका होगा, यानी कि इसकी बैटरी हेल्थ कम हो चुकी होगी, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको ज्यादा बैटरी बैकअप मिल रहा है। बाकी अगर दोनों ही फोन को एकदम नया ब्रांड न्यू लेके अगर आप इनको यूज करोगे तो यहाँ पे दोनों का ही बैटरी बैकअप लगभग लगभग एक्जैक्टली सेम मिलेगा, पंद्रह बीस मिनट ज्यादा मिल सकता है 15 pro में। चलो बात करते हैं इनके कैमरास की। iPhone 13 pro में मिलते हैं 12 मेगापिक्सल के तीन लेंसेज, iPhone 15 pro में मिलता है 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी और 12 मेगापिक्सल के दो अदर लेंसेज। और यहाँ पे मैं बोलूंगा भाई कैमरास में डेफिनेटली बहुत बड़ा अपग्रेड मिल रहा है आपको। सबसे पहले तो ऑब्वियसली भाई जो मेगापिक्सल्स मिल रहे हैं वही आपको बहुत ज्यादा मिल रहे हैं। यहाँ पे भी आप pro res and pro raw में फोटोज क्लिक कर सकते हो, प्रो रेस में वीडियोस बना सकते हो, लेकिन यहाँ पे आप 4K 60 FPS पे प्रो रेस में वीडियोस बना सकते हो, इवन लॉग फॉर्मेट में भी वीडियोस बना सकते हो। 15 pro में आप 48 मेगापिक्सल की हाई रेजोल्यूशन फोटोज क्लिक कर सकते हो, इवन अगर नॉर्मल फोटोज क्लिक करते हो तो वहां पे 24 मेगापिक्सल की नॉर्मल फोटोज क्लिक करने का ऑप्शन मिलता है। और वहीं यहाँ तो भाई 12 मेगापिक्सल का है तो यहाँ पे सिर्फ 12 मेगापिक्सल ही मिलता है। 48 मेगापिक्सल LENS के कारण आपको 15 pro में एक एडिशनल 2x LENS का एडिशनल ऑप्शन मिल जाता है 15 pro में, जिससे आप 2x में पोर्ट्रेट्स भी क्लिक कर सकते हो, इवन आप इस 2x पे क्लिक करके अलग अलग फोकल लेंथ भी सिलेक्ट कर सकते हो। और अगर यहाँ पे दोनों का फोटो कंपैरिजन दिखाऊं तो डेफिनेटली यहाँ पे काफी बड़ा डिफरेंस आपको मिलता है। 15 pro बहुत ही माइनर डिटेल्स भी कैप्चर कर लेता है। और ओवरऑल HDR की बात करूं फिर तो भाई 15 pro का कोई तोड़ ही नहीं है। यहाँ पे मैं बोलूंगा बहुत ही अमेजिंग तरीके से इनके कैमरास को अपग्रेड किया गया है। यहाँ पे मैं दोनों का वीडियो सैंपल भी दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको आइडिया हो सके दोनों में क्या डिफरेंस है। तो गाइस ये है इन दोनों का वीडियो कंपैरिजन, दोनों शूट कर रहे हैं 4K 30 FPS पे। लेफ्ट साइड पे है iPhone 13 Pro, राइट साइड पे है iPhone 15 Pro। तो आप देख सकते हो किस लेवल का आउटपुट आपको इन दोनों में मिलेगा। इसके अलावा 15 pro में आप 4K 30 FPS पे सिनेमैटिक मोड रिकॉर्ड कर सकते हो, साथ ही यहाँ पे एक्शन मोड भी मिल जाता है जो कि 13 pro में मिसिंग है। अब बात करें कुछ अदर अपग्रेड्स की, तो भाई यहाँ पे आपको एक एक्शन बटन मिलता है जो कि पहले अलर्ट स्लाइडर था। ये फीचर मेरे तो इतने काम का नहीं है, लेकिन कुछ लोग हैं जिनके बहुत काम की चीज हो सकती है। इसे आप डायरेक्ट अपना कैमरा ऑपरेट कर सकते हो, किसी भी सीरी शॉर्टकट को रन कर सकते हो, फोन साइलेंट कर सकते हो, वॉइस रिकॉर्डर ऑन कर सकते हो, इंस्टाग्राम खोल सकते हो, मतलब जो कुछ भी आप करना चाहो वो सिर्फ इस बटन से कर सकते हो। फिलहाल ये सिर्फ एक सिंगल टैप पे है। होपफुली इन फ्यूचर अगर इसको डबल टैप ट्रिपल टैप भी कर दिया गया तो ये बहुत ही ज्यादा यूजफुल हो सकता है। फिलहाल तो मैं इसे साइलेंट बटन के जैसा ही यूज करता हूँ, पर फिर भी देखा जाए तो हाँ एक अच्छा खासा अपग्रेड हो जाता है ये। इसके अलावा पहले आपको मिलता था लाइटनिंग, अब आपको मिलता है टाइप सी पोर्ट, जिससे आप हाई स्पीड डेटा ट्रांसफर कर सकते हो, अपनी एसएसडी को डायरेक्ट इसमें कनेक्ट कर सकते हो और इस आईफोन से टाइप सी वाली केबल कनेक्ट करके किसी दूसरे आईफोन को चार्ज भी कर सकते हो, अपने एप्पल वॉच अपने एयरपॉड्स को चार्ज कर सकते हो, जो कि मेरे हिसाब से काफी कमाल का अपग्रेड हो जाता है। तो गाइस चलो बात करते हैं कंक्लूजन की। तो देखो यार Display के मामले में बहुत ही बड़ा डिफरेंस है। कहाँ इतनी बड़ी बड़ी बेजल्स, इतना बड़ा नॉच मिलता था, अब ये बिल्कुल पतली पतली बेजल्स के साथ और डायनामिक आइलैंड के साथ आता है। कहाँ 12 मेगापिक्सल के तीन लेंसेज होते थे, अब 48 मेगापिक्सल का LENS है। ये प्रो रेस प्रो रॉ में रिकॉर्ड कर सकता है, लॉग में रिकॉर्ड कर सकता है, जो कि ये नहीं कर सकता था। ऑल्सो यहाँ पे 4K 30 FPS पे सिनेमैटिक मोड रिकॉर्ड करने का ऑप्शन है, एक्शन मोड का ऑप्शन है। बहुत ही कमाल तरीके से इंप्रूव कर दिया गया है कैमरास को। Chipset की बात करूं तो भाई 13 pro का ऑलरेडी बहुत ज्यादा पावरफुल था, लेकिन 15 pro में अब आप रे ट्रेसिंग वाले गेम्स जैसे कि प्ले स्टेशन वाले गेम्स खेल सकते हो, जो कि मेरे हिसाब से काफी खतरनाक अपग्रेड हो जाता है। और भाई ये पहला फोन है जो कि प्ले स्टेशन वाले गेम्स को प्ले कर सकता है तुम्हारे फोन में ही। तो भाई डेफिनेटली अगर आप iPhone 13 pro यूज कर रहे हो और 15 pro खरीदने का सोच रहे हो तो जा सकते हो, बहुत ही कमाल के अपग्रेड्स मिल रहे हैं आपको 15 pro में। हाँ, जब स्टार्टिंग में आया था तब इसमें हीटिंग के इश्यूज मिल रहे थे, लेकिन अब हीटिंग वाले इश्यूज नहीं है, अपडेट्स के साथ वो चीजें सॉल्व हो चुकी हैं। और अगर 15 pro खरीद रहे हो तो एक चीज और मैं रिकमेंड करूंगा कि खरीदना तो व्हाइट टाइटेनियम या फिर नेचुरल टाइटेनियम खरीदना, क्योंकि 15 pro में जो ब्लू और ब्लैक कलर वाले हैं वहां पे आपको इस टाइटेनियम के ऊपर कोटिंग मिलती है, पाउडर कोटिंग, जिसकी वजह से अगर आप किसी भी तरीके से उस पाउडर कोटिंग को स्क्रैच कर देते हो तो अंदर से आपको ये टाइटेनियम फ्रेम वाला कलर ही देखने को मिलेगा। तो इस चीज का ध्यान रखना। बाकी डेफिनेटली आपको अपग्रेड करने लायक अपग्रेड्स मिल रहे हैं iPhone 15 pro में। तो गाइस ये था आज का हमारा वीडियो। आई होप ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को जरूर दबा देना ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मैं मिलता हूं उसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।